राधे राधे सभी का स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल Bandana Ke Viyanjan में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की नई रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी कचौड़ी, बहुत ही आसान तरीके से घर में मिलने वाले बेसिक सामान से बनाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे ली है मूंग की दाल, एक कटोरी मूंग की दाल। इसे मैंने दो तीन घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। अब इसे अच्छी तरह धो करके एक भगोनी में लिया है पानी, दो गिलास के आसपास मैंने पानी लिया है। अब इस दाल को हम भीगी हुई दाल को इसी में डाल देंगे पानी में। मैंने ये छिलके वाली यहाँ पे दाल ली थी, आपके पास अगर धुली वाली हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हो, छिलके वाली हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हो। भिगोने के बाद में अच्छी तरह फूल जाएगी तो इसके छिलके हम आसानी से निकाल सकते हैं। जितने निकले थे उतने मैंने छिलके निकाल दिए। थोड़े बहुत छिलके रह भी जाएँ तो भी कोई बात नहीं है, फिर भी हमारी कचौड़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। तो इस पानी को मैंने रख दिया है गैस पर और इसे मैंने उबलने दिया है। तीन से चार मिनट के लिए हम इसे दाल को पका लेंगे। थोड़ा सा डाला है आधा चम्मच नमक, ज़्यादा नहीं पकाना है हमें, इसे अस्सी परसेंट ही पकाना है, पूरा नहीं पकाना है। जब तक हमारी दाल में उबाल आएगा, मैंने ढककर रख दिया है, उबाल आएगा तब तक हम इसके लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। यहाँ पे लिया है मैंने दो कटोरी गेहूँ का आटा। आप चाहो तो इसे मैदा से भी बना सकते हो, गेहूँ के आटे से भी बना सकते हो। मैंने यहाँ गेहूँ का आटे का यूज़ किया है, इससे भी एकदम कुरकुरी एवं khasta kachori बनकर तैयार होगी। ये दो कटोरी आटे को मैंने छलनी से छान लिया है। हम सूजी से भी बना सकते हैं, लेकिन दाल वाली कचौड़ी है तो आटे या मैदे की ही स्वादिष्ट बनेगी। अब यहाँ पे आटे में मैंने आधा चम्मच ले ली है अजवाइन और ये हाथों से मीड़ करके डाल दिए। हाथों से मीड़ करके डाले हैं तो अजवाइन की खुशबू आटे में अच्छी तरह मिक्स हो जाएगी। यहाँ पे लिया है मैंने आधा चम्मच नमक, आप स्वादानुसार नमक डाल सकते हो। थोड़ी सी ली है यहाँ पे कसूरी मेथी, इसे हाथों से मीड़ करके डाल दिया है, इससे कि अच्छा फ्लेवर आए। और इसको सारी चीज़ों को मिक्स करके इसमें थोड़ा सा डाला है मैंने घी। कचौड़ी में ना घी अगर डालोगे तो एकदम खस्ता बनेगी, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो मैंने यहाँ पे लिया है दो से तीन चम्मच घी डाल दिया है। इसे मैंने थोड़ा सा गर्म कर लिया था गैस पर रख करके और इसे आटे में अच्छी तरह कर देंगे मिक्स। मोइन के लिए लगाया है। मोइन जितना अच्छा कचौड़ी में या समोसा बनाते हैं उनमें जितना अच्छा मोइन लगता है उतने ही ये कुरकुरे एवं खस्ता बनकर तैयार होते हैं। तो इसी तरीके से मैंने आटे में अच्छी तरह मिक्स कर लिया है मोइन को। ये आटे का जो कलर है थोड़ा सा वाइट होता है, वो मोइन डालने के बाद में इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो इतना ही मोइन बहुत है। ये देख सकते हो आप, हाथों से थोड़ा सा मैं इसे लड्डू सा बना कर देख रही हूँ तो लड्डू सा बनना है। अब मैंने इसको आटा लगा करके तैयार कर लिया। जिस तरीके से हम रोटियों का आटा लगाते हैं उसी तरीके से मुलायम आटा लगा है, हार्ड बिल्कुल नहीं लगाना है। मैंने पानी का भी यूज, अभी सर्दियाँ हैं तो इसलिए थोड़े गुनगुने पानी का ही यूज किया है, क्योंकि इसमें मोइन डला है। अगर हम ठंडे पानी से आटा लगाएंगे तो इसमें जो घी है वो जम जाएगा, तो आटा हमारा सही नहीं लगेगा। इसलिए मैंने यहाँ पे गुनगुना पानी लिया है। अब इसके थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अच्छी तरह मसलते हुए आटा लगाएंगे। जितना हम आटे को मसलेंगे उतनी ही हमारी कचौड़ी हैं जो खस्ता एवं कुरकुरी बनेगी। तो उसे मैं पाँच सात मिनट के लिए ऐसे ही इसे लगातार मसलती रहूँगी। तो इससे हमारी कचौड़ी एकदम खस्ता बनकर तैयार होती, बहुत ही स्वादिष्ट। अगर हम मैदा की कचौड़ी बनाएंगे तो उसको भी हम इसी तरीके से पाँच सात मिनट के लिए अच्छी तरह मसलते हुए लगाएंगे, लेकिन हमें आटा हमेशा मुलायम ही लगाना है, हार्ड बिल्कुल नहीं लगाना है।
और ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छा सा मैंने इसका चिकना सा आटा लगा करके तैयार कर दिया है। बिल्कुल रोटियों की तरह आटा लगाया है। जिस तरह के हम रोटी के आटा लगाते हैं उसी तरीके से मैंने इसे मसलते हुए अच्छी तरह आटा लगा लिया है। आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, जिससे कि मैं और भी नई नई तरीके की आसान सी रेसिपी की वीडियो आप आप सभी तक आसानी से भेज सकूँ। और वीडियो को एक लाइक भी ज़रूर कर देना। अगर आप वीडियो को लाइक करते हो ना तो हमें भी अच्छा लगता है कि कोई चलो हमारी वीडियो देख रहा है, कोई लाइक कर रहा है तो कमेंट भी ज़रूर करना। आप कचौड़ी कभी इस तरीके की बना करके खाई या नहीं, या आपने कभी बनाई है। मैंने थोड़ा सा आटे में पानी और मिलाया है और इसे अच्छी तरह फिर से मसल दिया है। जितना अच्छा आटा लगाएंगे उतनी ही खस्ता कचौड़ी बनेगी। ये देखिए मैं इसे ऐसे पटकते हुए अच्छी तरह मैंने लगाया। इसे पाँच मिनट के लिए हम ऐसे ही पटकते रहेंगे, जिससे कि हमारा आटा अच्छी तरह फूल जाए और ये सेट हो जाए। अब इसे हम अच्छी तरह सेट होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक हमने अपनी दाल की तरफ चलते हैं। ये देखिए दाल को भी हमने पका लिया है और यहाँ पे पूरी दाल नहीं पकाई है, थोड़ी सी अलग अलग दाने से दिख रहे हैं, बस इतना ही पकाना है। अब इसका जो हम दाल का पानी है वो हम निकाल देंगे। एक छन्नी ले ली है, एक बर्तन में हमने इसको एक्स्ट्रा जो पानी है वो निकाल दिया है। इस पानी का हम दाल वगैरह बना रहे हैं या फिर ये आटा हम बाद में लगाएं तो इस पानी का भी यूज कर सकते हैं, या सब्जी वगैरह में हम इस पानी का यूज कर सकते हैं, किसी में भी हम इसका यूज कर सकते हैं। ये दाल को निकाल के रख दिया है। मैंने इसमें लहसुन प्याज का कुछ का यूज नहीं किया है। अगर आप इसको लहसुन प्याज इसमें डालना चाहते हैं तो वो भी इसमें डाल सकते हो, लेकिन ज़्यादा लंबे समय तक नहीं स्टोर कर सकते। अगर हम इसमें लहसुन प्याज नहीं डालेंगे, मेरे तरीके से अगर इस तरीके से बनाओगे तो आप इसे लंबे समय तक आठ दस दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हो। कहीं सफ़र में हम जा रहे हैं तो इसे आसानी से बना करके ले जा सकते हो। यहाँ पे लिया है मैंने एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच जीरा, एक डेढ़ चम्मच लिए थे यहाँ पे मैंने सूखे साबुत खड़े धनिया। अब इसको क्या है, मैंने चकले पे बेलन की मदद से थोड़ा सा पीस लिया था, जो मोटा मोटा सा मसाला। आप चाहो तो मिक्सी में भी चला सकते हो। मिक्सी में हमें बारीक बिल्कुल नहीं करना है, मोटा मसाला, जितना मोटा मसाला होगा उतना ही ये टेस्टी लगेगा। तो मैंने बस जो धनिया थे उसमें से एक में से दो हिस्से हो गए, इतने ही इसे चला लिया था चकले पे मैंने कर लिया था चकले की मदद से, बेलन की मदद से। और ये गरम तेल में हम डाल देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे अपनी दाल को। दाल में से एक्स्ट्रा जो पानी है वो सारा निकल गया है। अब इसी दाल को हम इसमें डाल देंगे कढ़ाई में। इसे मसाले मिक्स करेंगे। आप चाहो तो इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल कर डाल सकते हो, लहसुन अदरक इस जो इसका भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन हम लहसुन अदरक डालने के बाद में इसे रख नहीं सकते ज़्यादा समय तक। इसको अच्छी तरह हम चलाते रहेंगे मसाले को। और दो मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर हम इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। दाल अच्छी तरह हमारी भुन जाएगी इससे।
गैस की फ्लेम को हमने लो ही रखा है, लो फ्लेम पर ही पहले इसे पकाएंगे। उसके बाद में मैंने ये इसी कलछी की मदद से थोड़ा सा दबा दिया है इसे। आप चाहो तो इसे पोटैटो मैशर जो आधा है उससे भी मैश कर सकते हो, ज़्यादा मैश नहीं करना है, थोड़ा हमें इसे दरदरा ही रखना है। और ये थोड़ी हमारी पक चुकी थी तो हमने इसे कलछी की मदद से ही थोड़ा सा इसे मैश कर दिया है। अब इसमें डाला है मैंने थोड़ी सी यहाँ पे मैंने पिसी हुई चीनी डाली है, क्योंकि खट्टी मीठी कचौड़ी बनने वाली है तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। आप अगर मीठा खाना पसंद नहीं करते तो स्किप भी कर सकते पूरी तरह से, फिर भी ये स्वादिष्ट बनेगी। लेकिन थोड़ी सी जाल डाल के ज़रूर देखिएगा एक बार, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खट्टी मीठी। और यहाँ पे ये आधा चम्मच डाली है मिर्ची, आधा चम्मच डाला है हल्दी पाउडर और यहाँ पे ये अमचूर पाउडर, थोड़ा सा डाला है नमक, क्योंकि नमक हमने दाल जब उबाली थी उस समय भी हमने नमक ऐड किया था, इसमें थोड़ा ही नमक डाला है। अब इस मसाले को मैंने ज़्यादा तेज़ मसाले नहीं किए हैं, हल्के ही डाले हैं। आप चाहो तो इसमें स्वादानुसार मसाले और भी कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हो। अब इसे फिर से हमने चलाया है। दाल को हम पाँच सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर ही इसे पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हम मीडियम भी रख सकते हैं, लेकिन इसे बराबर चलाते रहेंगे, नहीं तो ये हमारी कढ़ाई में चिपक जाएगी दाल। थोड़ा सा डाला है गरम मसाला। अब इसे हम जब तक पकाएंगे तब तक ये दाल हमारी थोड़ी सी जो कुरकुरे टाइप में हो जाती है, सूखी सूखी सी, वैसी नहीं हो जाएगी, तब तक हम इसे ऐसे ही चलाते रहेंगे। अब इसमें बहुत से लोग ना इसमें कुछ बेसन भी मिलाते हैं, भुना हुआ बेसन या फिर जैसे भुने हुए चने आते हैं उसको पीस कर डाल देते हैं, सत्तू डाल देते हैं, सत्तू का आटा बोलते हैं सत्तू, उसे भी मिक्स करते हैं। तो मैंने यहाँ पे कुछ भी मिक्स नहीं किया है। मैंने इसमें एक नमकीन थी मेरे पास, ये दाल मोठ वाली, वो नमकीन मैंने इसमें ऐड करी है। आपके पास कोई भी नमकीन हो, अगर ज़्यादा मोटी वाली हो, सेब सेब भुजिया वाली वगैरह हो तो उसको भी आप पीस के इसमें डाल सकते हो। मैंने ये दाल मोठ वाली नमकीन इसमें ऐड की, इससे इसका स्वाद और भी बढ़ गया था। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी है। आपके पास कोई भी नमकीन हो आप इसमें डाल सकते हो, या अगर मोटी वाली नमकीन हो तो उसे आप थोड़ा सा मिक्सी में चला करके भी डाल सकते हो, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और इसे थोड़ा सा और चलाया है, दाल हमारी तैयार है, मिक्सर हमारा कचौड़ियों का। तो आप देख सकते हो बहुत ही स्वादिष्ट बना था, सभी को बहुत ही पसंद आई थी। और ये एकदम सूखा सूखा ड्राई बिल्कुल हो गया है। अगर हम इसे बिल्कुल एकदम सूखा बनाएंगे तो इसे हम स्टोर आसानी से कर सकते हैं और इसे हम रास्ते में भी कहीं सफ़र में जाएंगे तो वहाँ पे भी हम ले जा सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। अब इसे हम मिक्सचर को करेंगे ठंडा। ठंडा होने के बाद में क्या करेंगे, इसकी हम छोटे छोटे से पेड़े बना करके रख लेंगे साइड से। ये मैंने हाथों में लिए हैं और छोटे छोटे से इसके पेड़े बना करके रख दिए हैं। ये आसानी से बन जाएंगे, ये देख सकते हो आप।
इसी तरीके से जितने भी पेड़े बनेंगे दाल के, उतनी हम सारी दाल के पेड़े बना करके रख देंगे। थोड़ी गर्म थी, एकदम ठंडी हो जाएगी, उसके बाद में भी बन जाएँगे। ठंडी दाल में ही बना सकते हो, ऐसा कोई वो नहीं है कि हम गर्म दाल के ही बनाने हैं। और देखिए सारे पेड़े मैंने बना करके रख लिए हैं। यहाँ पे आटा भी हमारा सेट हो चुका है। अब हम चलते हैं आटे की तरफ। हम एक चकला रखेंगे, वैसे हमें चकले की ज़रूरत नहीं है, हम इसे हाथ से ही बनाएंगे। यहाँ पे से थोड़ा सा आटा लिया है और इसके हम इसके भी हम आटे के भी छोटे छोटे पेड़े बनाएंगे। जैसे हमारे लिए हमने दाल के पेड़े बनाए हैं, उससे हमें डबल साइज़ के पेड़े बनाने हैं। जैसे पूड़ियों के लिए हम लोइयाँ बनाते हैं, उससे थोड़ी सी बड़ी लोई रखेंगे। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से मैंने यहाँ पे पेड़े बनाकर रख लिए थे आटे के। अब इसे हाथ की मदद से हम गोल करेंगे। गोल कर इसी तरीके से गोल करते हुए अब इसे हम कटोरी शेप में बना लेंगे, क्योंकि आटा हमने एकदम मुलायम लगाया था तो उसे इसमें हमें बेलने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप चाहो तो इसे चकले पर रख कर भी इसे हाथों से बड़ी कर सकते हो, या फिर हाथों की मदद से इसे अंगूठे, दोनों अंगूठों उंगली की मदद से भी इसे कटोरी शेप में बना सकते हो। और जो हमने दाल का पेड़ा बनाया था वो इसके बीच में रखेंगे, थोड़ा सा अंगूठे से दबा देंगे इस पेड़े को और इसे चारों तरफ से अच्छी तरह सील कर देंगे। बस इस बात का ध्यान रखना है कि सील अच्छी तरह होना चाहिए, बिल्कुल अच्छी तरह पैक होना चाहिए, नहीं तो ये हमारी तेल में जाते समय कचौड़ी ये फट जाएगी और इसमें से जो मसाला है तेल में निकल जाएगा, तेल हमारा ख़राब हो जाएगा। इसे अच्छी तरह पैक कर देंगे और ऊपर से इसे अंगूठे की मदद से हम दबा देंगे या हथेली की मदद से बीच में से इसे दबा देंगे, जिससे कि मसाला अच्छी तरह पूरे आटे में चिपक जाए और ये हमारी एकदम फूली फूली खस्ता खस्ता कचौड़ी बनकर तैयार हो। ये इस तरीके से मैंने सारी लोइयों को बना लिया था मैंने। ये देख सकते हो, बिल्कुल अच्छी तरह पैक कर देंगे। बस पैक करते समय हमें सील करते समय ध्यान रखना कि अच्छी तरह सील होना चाहिए, नहीं तो जो दाल है मसाला ड्राई है एकदम तेल में भी निकल भी सकता है। इस तरीके से हाथ की मदद से हम इसे कटोरी शेप में बना लेंगे और जो दाल का पेड़ा है वो इसके बीच में रखेंगे। थोड़ा सा अंगूठे से दबाते हुए इसे सील कर देंगे। बहुत ही आसानी से बन जाती है, क्योंकि आटा हमारा मुलायम है तो अच्छी तरह सील भी हो जाएंगी। इसीलिए हम हार्ड आटा नहीं लगाते हैं कचौड़ी या समोसे का, नहीं तो ये फटने का डर रहता है और इससे खस्ता भी बनती है मुलायम आटे से। तो ये देख सकते हैं आप, अच्छी तरह सील हो चुकी है।
ये मैंने अंगूठी से दबाते हुए मसाले को चारों तरफ फैला दिया है, जिससे कि जो अंदर इसका मसाला है चारों तरफ अच्छी तरह चिपक जाए। इसी तर, इसी तरीके से हम यहाँ पे कचौड़ियाँ बना करके रख लेंगे। जब तक हमने कचौड़ी बना करके रखी थी तब तक हमने कढ़ाई में रख दिया था तेल गर्म करने के लिए। कढ़ाई में हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। मैंने यहाँ पे सरसों वाला तेल जो सब्जी में डालते हैं वही तेल का यूज किया है। मैं रिफाइंड तेल का कम यूज करती हूँ, ना के बराबर ही यूज करती हूँ। मैं सरसों के तेल में ही ज़्यादातर चीज़ें बनाती हूँ। और ये गर्म तेल में हम डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे, तेल अच्छी तरह गर्म हो जाएगा। उसके बाद गैस की फ्लेम को हम लो कर लेंगे और एक एक करके इसमें सारी कचौड़ियों को डालते जाएंगे। तो बहुत ही स्वादिष्ट एवं khasta kachori बन करके तैयार होगी। तो अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखी है तो ज़रूर आपको कुछ ना कुछ पसंद आ जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते जाइए, जिससे कि मैं और भी नए नए तरीके की आसान सी रेसिपी आप सभी तक दे सकूँ। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये तैयार है हमारी स्वादिष्ट दाल वाली कचौड़ी। देख सकते हो आप, एकदम फूली फूली गोल मटोल, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लग रही थी, बच्चों को भी बहुत पसंद आई थी। इसे आप स्टोर करके भी आठ दस दिन रख सकते हो। इसका मसाला भी हम बना करके रख सकते हैं। जब भी हमें कचौड़ी खाने का मन करे तब हम आटा लगा करके कचौड़ी बना सकते हैं। देख सकते हैं आप, इसका कलर चेंज होने तक इसे खस्ता सेकेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे, पाँच सात मिनट लगेंगे इसे हमें फ्राई करने में। अगर लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो उतनी ही ये खस्ता बनेंगी। जल्दबाजी में बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो हमारा सारी कचौड़ी ऊपर से तो हमारी कलर चेंज हो जाएगा, लेकिन अंदर ये कच्ची रह जाएंगी। तो देख सकते हैं आप, लग रही है ना बहुत ही स्वादिष्ट कचौड़ी। तो आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर बना करके देखिए। इसी तरीके से हम फिर से डाल देंगे गरम तेल में कचौड़ियों को और सेक लेंगे सारी कचौड़ियों को। आप इसे सौंठ के साथ खाओ। मैंने ये समोसे के लिए सौंठ बनाई थी, उसकी भी मैंने शॉर्ट वीडियो डाली हुई है सौंठ वाली, उससे बहुत ही स्वादिष्ट लग रही थी। या।